हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। एकदम सुबह सुबह मैं terrace garden में आज आई हूँ। तो सुबह की टाइम हुआ है साढ़े पाँच बज चुका है और सनराइज़ भी हुआ है जस्ट। तो मैंने कुछ काम करना था, झाड़ू लगाना था, प्लांट में अच्छे से पानी देना था, लेकिन मैंने सोचा कि मोबाइल साथ में लाई थी कि एक वीडियो बना लेते हैं, terrace garden की अपडेट दे देती हूँ। तो ये देखिए मेरे प्लूमेरिया के प्लांट में, नागचंपा के प्लांट में बर्ड से फूल खिले हैं। तो ये पे यहाँ यहाँ पे देखिए बड़ा सा तो जो एक प्लांट है, तो मैं कटिंग किया था फरवरी के मंथ में और आपके साथ ये कटिंग्स लगाई थी। आज देखिए इसमें बर्ड भी है। तो बहुत इजी ग्रोइंग प्लांट है, बस मैंने होल करके लगा दिया था। जो मेरे वीडियोस देखते हैं उनको पता है किस तरह से लगाई थी। ये देखिए अब इसमें भी बर्ड है, कुछ दिन में ये फूल खिलेगा। और एक मेरे प्लांट है जिनमें फूल खिला है। और ये है कनेर के प्लांट, ओलियंडर के प्लांट, ये देखिए। तो इसमें भी फूल खिला था कुछ दिन पहले, फिर से बर्ड है, फूल खिलेगा। और ये देखिए ये जो पहले नागचंपा के प्लांट दिखाई उसी से कटिंग लेके ना ये प्लांट में लगाई थी पिछले साल। तो ये काफ़ी बड़ा हो चुका है। ये देखिए फूल भी खिले हैं, बिल्कुल वाइट कलर के, अच्छा लगता है। मेरे पास बस ये कुछ प्लांट जो बड़े बड़े प्लांट हैं और एक क्रिसमस ट्री के बहुत बड़ा सा प्लांट है। यहाँ पे चिली के प्लांट है और बहुत सारे फूल आए हैं, कुछ झड़ भी रहा है। ये देखिए, और हेल्दी है मेरे प्लांट। और यहाँ पे देखिए मुझे बहुत खुशी हुई फ्रेंड्स के ये जो सावनी के प्लांट है ना इस वाले में, ये तो प्लांट मेरा बिल्कुल ख़त्म, मतलब कि मैंने सोचा था कि ये ख़त्म हो गया है, एकदम दो इंच के एकदम जैसे इसके ब्रांच नीचे से रह गया था। फिर उसको फिर मैंने रिपोर्ट करके ना थोड़ा केयर किया था, तो बहुत अच्छा लगा कि मुझे फूल मिल रहा है, अच्छे से बड़ा हुआ और फूल भी मिला। और ये देखिए मेरे ड्रैगन फ्रूट, ये देखिए चार बर्ड्स आए थे, उसमें से एक तो गिर गया और तीन फ्रूट में कन्वर्ट हो गया है। यहाँ पे मेरे रोज़ प्लांट, और रोज़ प्लांट में कितने सुंदर से देखिए नए नए ये पत्ते निकल रहे हैं। लेकिन मंकीज़ का ना मतलब जब भी इस तरह से नए शूट्स निकलते हैं, पत्ते निकलते हैं, मंकीज़ आके खा जाते हैं। कुछ दिन पहले भी आया था, अब एक हफ्ते से आया नहीं, तो थोड़ा सा बड़ा हुआ है मेरा ये कुछ जो ब्रांच निकले हैं, शूट्स निकले, ये देखिए, और कितने हेल्दी है। लेकिन डर लगता है कि मंकीज़ आके फिर से खा ना जाए। तो प्लांट तो बिल्कुल हेल्दी है। यहाँ पे जो मेरे बारह रोज़ के प्लांट हैं और ये जो ग्रीन रोज़ है, ये देखिए, इसमें पूरा महीन मतलब साल इसमें एक ना एक फूल खिलता रहता है मेरे ये ग्रीन कलर के रोज़ में।
और ये टैंगल हट के प्लांट देखिए, पूरा गर्मी इस तरह से हैंग किया हुआ था, एकदम खुले आसमान के नीचे बिल्कुल ठीक है। और ये वॉल मुझे बहुत पसंद है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पर जो भी जो पॉट है ना, ये हैंगिंग प्लांटर सभी के सभी वेस्ट कोल्ड ड्रिंक के बॉटल को कट करके मैं बनाई थी। और जो भी ये प्लांट्स आपको दिख रहा है सभी मैंने कटिंग से आ, मैंने प्रोपोगेट किया था। तो ये मेरा जो वॉल है ना, एकदम फ्री का प्लांटर भी है और प्लांट भी है। यूफोरबिया मिली के ये यूफोरबिया मिली के जो प्लांट है ना, ये बड़ा हार्डी प्लांट है। ये देखिए एकदम सुबह के टाइम है, सुबह के टाइम टेरेस में आके थोड़ा वॉक करना, प्लांट के साथ रहना, ये बहुत मुझे अच्छा लगता है। बहुत अच्छा मतलब सुकून मिलता है मुझे एकदम सुबह सुबह आके प्लांट के साथ कुछ टाइम बिताना। और ये देखिए इस टाइम ना बोगनवेलिया के प्लांट में ना ज़्यादा फूल होता नहीं है साल में इसी टाइम। और ये मेरा बड़ा सा क्रिसमस ट्री के प्लांट, इसे तो मुझे आ, मैं ऐसे ही इसे रख रही हूँ, कोई रिपोर्टिंग नहीं कर सकती, इतना बड़ा हो चुका है। बहुत ही हेल्दी मेरा प्लांट है ये क्रिसमस ट्री के प्लांट। और ये देखिए अब थोड़ा झाड़ू लगाना है वीडियो बनाने के बाद। ये देखिए कुछ प्लांट में कुछ फूल है मेरे बोगनवेलिया के प्लांट तो। और बस ये देखिए ये वाला जो प्लांट है ना, ये देखिए मैंने ऊपर से कट कर दिया था, आ, तो देखिए नए शूट्स निकल रहा है। तो इस टाइम हम कटिंग कर सकते हैं बोगनवेलिया के प्लांट, या फिर अगस्त में सितंबर में, तो अच्छे से विंटर के टाइम तो फूल मिलता है। तो प्रूनिंग का काम मुझे बाद में करना है। और ये देखिए कुछ नींबू नीचे गिरा हुआ था तो पॉट में मैंने रख दिया है, बाद में इसे मैं लेके जाऊंगी नीचे। और ये देखिए ये काफ़ी बड़ा हो चुका है, ये वाला साइज़ में ये सबसे बड़ा है। और यही पहला आ, मतलब पहला मेरा नींबू है, लेकिन वो बिल्कुल अब तक पके नहीं है। लेकिन जो बाद में फ्रूट में कन्वर्ट हुआ था बहुत सारे पक गए, झड़ गए, लेकिन जो फर्स्ट जो फ्रूट था ना, जो दिखाई बड़ा सा, वो अभी भी पके नहीं है और वही मेरा फर्स्ट फ्रूट है। और ये मेरे जेट के प्लांट देखिए, कुछ टॉपियरीज है और बॉन्साई है। और ये वाला जो प्लांट है ना फ्रेंड्स, इसको मैं रखती थी प्लास्टिक के एक पॉट में, मेरे बालकनी गार्डन में रखती थी। तो कुछ दिन से इस बार मैंने सोचा कि सो इसे मैं फिर से terrace garden में रखूँगी और इसको मैंने ना रात के टाइम रिपोर्ट किया था। तो कभी-कभी मैं इस टाइम ना बारिश के टाइम मैं रात में प्लांट को रिपोर्ट कर लेती हूँ, ठीक है। और आ, आ, मैं मतलब तब वीडियो नहीं बनाती क्योंकि रात के टाइम ये वीडियो का मतलब रिपोर्टिंग का काम करती हूँ और वीडियो बनाऊँगी तो अच्छा नहीं आएगा, तो इसीलिए मैं कभी कभी रात में वीडियो नहीं बनाती हूँ, मतलब रिपोर्टिंग का काम करती हूँ लेकिन वीडियो नहीं बनाती हूँ। और ये एडेनियम, मेरे दो एडेनियम, एक एडेनियम के प्लांट को मुझे रिपोर्ट करना है, इस वाले को नहीं, जो वो साइड में जो है उसको। और जो ये फूल खिले कॉडेक्स देखिए, दोनों प्लांट के ही कॉडेक्स बड़ा अच्छा है। और एडेनियम के जो प्लांट है ना, इसके जो फूल है ना उससे ज़्यादा मुझे अच्छा लगता है इसके कॉडेक्स। अगर अच्छे से मोटा इसके जो तना है ना अच्छे से शेप लेता है तो बड़ा सुंदर दिखता है।
यह गिफ्ट के मेरे कुछ प्लांट है, ये देखिए। गर्मी के टाइम मेरे terrace garden के ना कोई भी प्लांट ख़राब हुआ नहीं है। और ये देखिए जो मैंने जेट प्लांट से मैं खुद का नाम लिखा था तो नीचे लेकर गई थी ना तो फिर से मैं ऊपर लेके आई और रात के टाइम ना मैं इसको अच्छे से प्रून किया था। काफ़ी ब्रांच मतलब लंबे हो गए थे तो मैंने कटिंग किया और प्रून किया। एक शेप मेंटेन रखने के लिए ना टॉपियरीज को हमें ट्रिम करते रहना है। तो मैंने किया है। और जो भी कटिंग्स था ना, ये इस बकेट में मैंने रख दिया। इसको लगाने की भी ज़रूरत है नहीं। बारिश के टाइम है ना, मिट्टी के ऊपर रख भी देते हैं ना इस तरह से तो ये आ, कुछ दिन के बाद ना इसके भी रूट्स डेवलप हो जाएगा। इतना हार्डी प्लांट है, इतना इजी ग्रोइंग प्लांट है ये जेट प्लांट। और लास्ट में ये देखिए मेरे रजनीगंधा के प्लांट, जो मैं मेरे घर के एकदम ग्राउंड फ्लोर पर मतलब रास्ते के साइड में मैं लगाई थी ट्यूबरोज़, उसमें फूल भी खिला था, शेयर किया था। तो मैंने सोचा था कि पता नहीं कि पॉट में कब फूल खिलेगा, लेकिन कुछ दिन से ये दो ही स्टॉक निकले हैं और कुछ दिन से फूल खिल रहा है। तो ये देखिए हर शाम के टाइम जब मैं आके बैठती हूँ ना प्लांट में गार्डन में, मुझे इतना अच्छा लगता है, इतनी फ्रेगनेंस होते हैं ना और पूरा महक जाते हैं मेरे ये गार्डन, बहुत बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए तो दो स्टॉक निकले हैं। चलिए ठीक है कि दो स्टॉक तो निकले हैं, फूल तो खिले हैं पॉट में, तो ये मुझे अच्छा लगता है। एक भी फूल खिलता है तो भी मैं खुश हो जाती हूँ। तो बस यही छोटा सा वीडियो आज आपके साथ शेयर करना था। Okay friends, bye.